Hello friends, welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में बात करेंगे Scotland versus United State third ODI match के बारे में। इसके थर्ड ODI मैच को आप आज दोपहर के साढ़े तीन बजे से देख सकते हैं फ्रेंड्स, और यह मैच स्कॉटलैंड के मैनोफील्ड पार्क में खेला जाने वाला है। पिच की बात की जाए तो पिच बैलेंस्ड है। फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर 260 प्लस देख सकते हैं। वेदर की बात की जाए तो बारिश होने की संभावना नहीं है। टेम्परेचर 20 डिग्री सेल्सियस रहने वाली है। तो फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं, पहली बार देख रहे हैं मेरी वीडियो को, तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस आपको सबसे पहले मिल सके। अब अगर स्कॉटलैंड के पिछले टेन मैचेस में विनिंग परसेंटेज की बात की जाए तो 60 परसेंट मैचेस में जीत हुई है। वहीं यूएसए के पिछले टेन मैचेस में विनिंग परसेंटेज देखा जाए तो 50 परसेंट मैचेस में जीत हुई है। अब अगर स्कॉटलैंड के पिछले पाँच मैचेस की बात की जाए फ्रेंड्स, तो तीन मैचेस में जीत हुई है, दो मैचेस में हार हुई है। वहीं यूएसए के पिछले पाँच मैचेस को देखा जाए तो तीन मैचेस में जीत हुई है, एक मैच में हार हुई है और एक मैच टाई हुआ है। अब अगर पिछले पाँच मैचेस के आधार पर टीम एनालिसिस किया जाए तो ओपनिंग में स्कॉटलैंड की टीम एवरेज है, यूएसए की टीम स्ट्रॉन्ग है, मिडिल ऑर्डर में दोनों ही टीम स्ट्रॉन्ग है। बैटिंग डेप्थ की बात की जाए तो यूएसए की टीम एवरेज है, स्कॉटलैंड की टीम स्ट्रॉन्ग है। पेस बॉलिंग में स्कॉटलैंड की टीम एवरेज है, यूएसए की टीम स्ट्रॉन्ग है। स्पिन बॉलिंग में स्कॉटलैंड की टीम स्ट्रॉन्ग है, यूएसए की टीम एवरेज है। अब अगर मैच विनर की बात की जाए फ्रेंड्स, तो दोनों टीम्स को कंपेयर करने पे Scotland vs USA के इस थर्ड ODI मैच में हमारे एनालिसिस के अनुसार स्कॉटलैंड के जीतने के चांसेस ज़्यादा हैं। आपकी क्या थिंकिंग है फ्रेंड्स इस थर्ड ODI मैच को लेकर? आपके अनुसार कौन सी टीम जीत सकती है? आप अपनी राय मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है फ्रेंड्स, तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करना ना भूलें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस आपको सबसे पहले मिल सके। साथ ही साथ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ये वीडियो शेयर करें फ्रेंड्स। मुलाकात होगी अगले वीडियो में। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।